Good evening everyone सबी Central Level के लिए जो preparation कर रहे हैं Central Level में जितने भी competitive exams है चाहे वो railway exams हो, SSE का exams हो चाहे वो IVPS के exams हो मतलब banking के exams हो उन सबी exams के लिए आज एक notification आया है जो कि specially CET को ले करके हैं अब CET क्या है? Common Eligibility Test जैसा कि आपको पहले से पता होगा कि दो साल पहले इसके बारे में केंदर सरकार ने बजट में ये एक नियम लागू किया था कि केंदर की जितनी भी vacancies हैं उन सभी vacancies को एक common exam के तहट देखा जाएगा और एक common exam के बाद में सभी exams का एक separate separate क्या होगा, man's exams होगा अब इसमें मुद्धी की बात ये है कि आज दो साल बाद में इसका एक notification आया और उस notification ने ये बताया गया है कि इसके लिए committee decide की गई है committee में कुछ special officers अधिकारी लोग बनाए गए अब वो लोग क्या करेंगे, appointment हो गए है मतलो, अब वो लोग क्या करेंगे 2022 से लागू होगा तो दोस्तों मैं आपको बदा देता हूँ कि 2022 में CET बिल्कुल लागू नहीं होगा क्योंकि 2022 के जितने vacancies आनी थी उन सब के schedule, सब के आचुके है सब के exam का calendar decide हो गया है इसका अब अब एक चीज़ का chance तो confirm है कि यही NRACET जो है आपका यह पका 2023 में implement होगा और chances यही है इसकी सब से committee बन गई है तो देखते हैं क्या होता इसका syllabus उस syllabus के बारे में पर पता चल जाएगा इसी साल के mid में, end में आप्टर 2021 में देखते हैं क्या होता NRACET के syllabus के नुचार exam pattern चले दोस्तों तो यह एक बहुत important information थी जो कि आज ही notification में पता चला चले, thank you very much